गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज का टॉपिक है वर्ग माध्य मूल चाल root mean square speed. Root mean square speed क्या होती है कि किसी निकाय में अणुओं के चालों के वर्ग के औसत के वर्गमूल को। यदि हम इसको देखें तो क्या है ये? Root mean square. Root mean square को रूट मतलब आर मीन और ये स्क्वायर और ये speed, root mean square speed. Root mean square speed का जो जो फॉर्मूला है वो ये है, अणुओं की चालों के वर्ग के औसत के वर्गमूल को क्या कहते हैं? रूट मीन स्क्वायर स्पीड, यानी अणुओं की चालों का वर्ग के औसत के वर्गमूल को क्या कहते हैं? Root mean square speed. Okay, इसका फॉर्मूला ये हो गया। अब इसमें रूट मीन स्क्वायर स्पीड तो माध्य लेना है, माध्य किसका लेना है? सी स्क्वायर का। वहाँ पर किसका माध्य लिया था? सी का। तो वह माध्य में क्या आ जाएगा? One upon N integration zero to infinite C की जगह C square D N C, जो कि हमने पिछले वाले उसमें लिया था। पिछले वाले क्लास में जो हमने औसत चाल में जो माध्य लिया था वो सी का लिया था। यहाँ पर सी स्क्वायर का माध्य लेना है तो सी की जगह क्या आ जाएगा? सी स्क्वायर। तो ये हमने लिख दिया यहाँ पर C square D N C के power half, one upon N, ये इंटीग्रेशन ये बच बन गया और अंडर रूट को उधर लेके चले गए तो स्क्वायर हो गया ये। ओके, या टू से ऊपर इस दोनों को मल्टीप्लाई किया तो टू से टू कट गया और यहाँ पर स्क्वायर आ गया। ओके, अब हम इस इंटीग्रेशन को सॉल्व करेंगे। इस इंटीग्रेशन को सॉल्व करने के लिए वही क्या है, डी एन सी का मान रखेंगे। डी एन सी का मान रखा तो पिछले वाली क्लास में जो रखा था वो डी एन सी की वैल्यू थी हमारे पास, डी एन सी की वैल्यू ये रही। इस डी एन सी की वैल्यू में सी स्क्वायर और आ जाएगा, सी स्क्वायर और आ जाएगा तो सी सी स्क्वायर पहले से है तो सी के पावर फोर बन जाएगा, ई के पावर माइनस बी स्क्वायर, और ये आ जाएगा पूरा का पूरा। तो ये आ जाएगा फोर पाई एन, एन से डी एन सी का मान रखने पर एन से एन तो कट हो जाएगा, four pi B upon pi three by two, integration में वहाँ पर सी क्यूब था तो सी स्क्वायर पहले से सी फोर ई की power minus B C square D C. Okay, अब ये जो समाकलन है, ये समाकलन का मान क्या है? एक स्टैंडर्ड इंटीग्रेशन है। ये स्टैंडर्ड इंटीग्रेशन के लिए हमने बताया था पिछली वाली क्लास में कि एन की वैल्यू यहाँ पर कितनी है, सी की पावर एन, एन की वैल्यू कितनी है फोर, तो एन बराबर फोर, फोर क्या है इवन नंबर, इवन नंबर का मतलब ये हो जाएगा अंडर रूट में पाई अपॉन बी की power five three by eight.
ये जो स्टैंडर्ड इंटीग्रेशन हमने पिछले वाले क्लास में बताया था कि एन बराबर फोर के लिए standard integration three by eight pi upon b की पावर फाइव और के अंडर रूट, ये वाली वैल्यू हम यहाँ रख देंगे तो three upon eight pi upon b के पावर फाइव के पावर हाफ। इसका मान, इसका मान यहाँ पर रखने पर तो ये आ जाएगा four pi b upon pi के power three by two into three by eight pi की पावर हाफ और बी की power five by two. Okay, तो यहाँ पर ये पाई से एक पाई कैंसिल आउट हो गया, तो यहाँ पर अंडर रूट बच गया और ये थ्री बाई टू बच गया। तो इसके बाद में हम देखें तो चार दूनी आठ हो गया, ये थ्री बाई टू आ गया है, थ्री बाई टू, और ये पाई से पाई अंडर रूट से अंडर रूट कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये बच गया बी के पावर थ्री बाई टू और ये बच गया बी के पावर फाइव बाई टू। इसके बाद में थ्री बाई टू ये नीचे आया तो बच गया कितना, three upon two b. Three upon two b आ जाएगा, किसके बराबर आ जाएगा ये सी आर एम एस का स्क्वायर। जब इसका स्क्वायर हटाएंगे तो उधर जा, जा, जा करके अंडर रूट बन जाएगा, तो ये अंडर रूट में आ जाएगा थ्री अपॉन टू बी की पावर हाफ। यहाँ पर मान रखें हम टू बी, बी बराबर क्या था, M upon two K T, two से टू कैंसिल तो थ्री के टी अपॉन एम की पावर हाफ। तो ये बन जाती है रूट मीन स्क्वायर स्पीड, वर्ग माध्य मूल चाल। तो उस जो इक्वेशन है मैक्सवेल डिस्ट्रीब्यूशन लॉ, उसकी दूसरी एप्लीकेशन ये है कि अणुओं की रूट मीन स्क्वायर स्पीड, वर्ग माध्य मूल चाल का मान निकाला जा सकता है। आज के लिए इतना ही, thanks.